नमस्कार दोस्तों, Naukari Gyan यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, जिन कैंडिडेट्स का आज फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट हुआ था ताऊ देवीलाल स्टेडियम पंचकुला में, तो उनका जो रिजल्ट है वो जारी हो चुका है। ठीक है, आज आठ बजे ही जो है ये रिजल्ट जारी कर दिया गया। जैसा आप देख रहे हैं कि हम हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं। यहाँ पर रिजल्ट के सेक्शन में आपको जाना होगा और यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो आप रिजल्ट के सेक्शन में देखेंगे कि एडवर्टाइजमेंट नंबर तीन स्लैश दो हज़ार अठारह कैटेगरी नंबर एक, result of PST and notice to candidates for PMT and scrutiny of documents PST held on पंद्रह दो दो हज़ार उन्नीस, यानी कि पंद्रह तारीख का जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट था उसका रिजल्ट आ चुका है। आप यहाँ पर, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। देख लेते हैं कितने कैंडिडेट्स का जो है, कितने पेज की पीडीएफ फाइल अपलोड की गई है, कितने इसके लिए जो है क्वालिफाई हुए हैं। तो आज जो है चौबीस पेज की ये जो है पीडीएफ फाइल आई है। यहाँ पर ये रोल नंबर दिए गए हैं, यहाँ से आप अपने रोल नंबर जो है देख सकते हैं कि आपका फिजिकल क्वालिफाई हुआ है या नहीं। ठीक है, <clears throat> ये चौबीस पेज की पीडीएफ फाइल है। अंत में आप देखेंगे तो यहाँ पर दिया गया है the physical measurement test of the above candidates will be held on सत्रह दो दो हज़ार उन्नीस, यानी कि आपका सत्रह तारीख को जो है आपका जो फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा, जो फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट क्वालिफाई करेगा उसके लिए डॉक्यूमेंट ऑफ वेरिफिकेशन होगी अठारह दो दो हज़ार उन्नीस को। ठीक है दोस्तों, तो अगर यहाँ पर देखा जाए तो, तो पैंतालीस सौ के समथिंग कैंडिडेट्स ने आज जो है फिजिकल क्वालिफाई किया है और कैंडिडेट्स की संख्या जो बुलाई जा रही है एक दिन में लगभग अट्ठावन सौ के समथिंग जो है कैंडिडेट्स को बुलाया जा रहा है। तो अब आप देख सकते हैं दिन प्रतिदिन जो फिजिकल क्वालिफाई कैंडिडेट्स की संख्या है वो बढ़ती ही जा रही है। जैसे आज जो है चौबीस पेज की पीडीएफ फाइल यहाँ पर डाली गई है, जो जिन कैंडिडेट्स का physical standard test, physical screening test जो है क्वालिफाई हुआ है। तो अट्ठावन सौ में से लगभग आप मान के चलिए कि आपका जो आपका जो क्वालिफाइंग जो है पैंतालीस सौ के समथिंग जो है कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई किया है इसके लिए। तो दोस्तों ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो आपके साथ शेयर करनी थी कि आपका जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट पंद्रह तारीख को हुआ है, जो आज हुआ है, उसका रिजल्ट जारी कर दिया है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।